Hello dear students, welcome to Polytechnic Pathshala. आज की इस वीडियो में हम लोग जो है engineering drawing second के सिलेबस के बारे में जानेंगे कि हमको engineering drawing second के अंतर्गत कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं। ये पूरा क्लास जो आपका engineering drawing second का होने वाला है, ये पूरा क्लास आपका यूट्यूब पर फ्री चलने वाला है। तो जो भी बच्चे भी Polytechnic Pathshala से नहीं जुड़े हैं वो जुड़ करके जो है engineering drawing second को फ्री में जो है पढ़ सकते हैं। और जो ये क्लास चलेगा इसका क्लास वाइज जो पीडीएफ नोट्स होगा वो Telegram channel Polytechnic Pathshala, Telegram पे आप सर्च करेंगे Polytechnic Pathshala मिल जाएगा। और आप Polytechnic Pathshala ऐप डाउनलोड करेंगे प्ले स्टोर से तो वहाँ पे एक फ्री पीडीएफ का सेक्शन बना हुआ है, उस फ्री पीडीएफ वाले सेक्शन में आपको जो भी क्लास वाइज जो है पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो चलिए हम लोग जो है सिलेबस के बारे में देखते हैं कि हमको इसके अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक्स जो है कवर करने हैं। पहले मैं बता दूं कि पहले के टाइम पे कुछ साल पहले जो आपका engineering drawing second नहीं होता था, केवल हम लोग फर्स्ट ईयर में ड्राइंग पढ़ते थे, एक ड्राइंग पढ़ते थे सेकंड ईयर में मशीन ड्राइंग। अब मशीन ड्राइंग का जो इजी वाला पोर्शन है वही आपका ईडी सेकंड कर दिया है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे असेंबली ड्राइंग उस तरीके से नहीं है कि बहुत ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। इसमें अगर आप थोड़ा सा भी एफर्ट लगाएंगे तो इसमें फेल नहीं होगा कोई, थोड़ा सा भी एफर्ट लगाएंगे फेल नहीं होंगे। और इसमें अच्छा नंबर, जैसे आपका 60 नंबर का पेपर होता है, अगर आप बढ़िया से बनाते हैं तो आप 50 से ऊपर नंबर जो है पा सकते हैं। हम लोगों के टाइम पे बहुत सारे बच्चे 50 नंबर का पेपर होता था, 50 में 50 भी हम लोगों के सीनियर्स पाए हुए थे। तो अगर हम लोग बात करें यहाँ पे डिटेल्स एंड असेंबली ड्राइंग, तो यहाँ पे डिटेल्स एंड असेंबली ड्राइंग में क्या है, वुडन ज्वाइंट्स के बारे में पढ़ना है कि वुडन में लकड़ी, आप लोग कारपेंटरी शॉप में गए होंगे, कारपेंटरी शॉप में हम लोग बहुत तरह के ज्वाइंट्स बनाते हैं, तो उस ज्वाइंट का हमको यहाँ पे जो है आइसोमेट्रिक व्यू वगैरह बनाना रहेगा। तो कह रहा कि वही दो अलग-अलग ज्वाइंट के दो अलग-अलग पार्ट दिए रहेंगे, उनको क्या करना रहेगा, असेंबल करना रहेगा, और असेंबल करने के बाद उसका फ्रंट व्यू, टॉप व्यू और साइड व्यू आपको बनाना रहेगा। तो यहाँ पे कह रहा कि principle and utility of detail and assembly drawing, इसमें कह रहा पहला, पहला जो है wooden joints, that is corner mortise and tenon joint, मतलब corner mortise and tenon joint बनाना है। टी हैविंग ज्वाइंट मतलब टी मतलब हाफ में बनाना है, हाफ का आईएनजी फॉर्म ये है। उसके बाद mitre faced corner joint, T brittle joint, अभी आप लोग जो है इसका नाम भी नहीं सुने होंगे, अभी इसका नाम भी नहीं सुने होंगे और कौन सा ज्वाइंट किस प्रकार से होगा इसको भी नहीं जानते होंगे। तो जब हम लोग बनाएंगे तो बना बना करके इसको सीखेंगे, क्योंकि एग्जाम में नाम दे देगा और नाम देख के बनाना रहेगा तो फिर दिक्कत आएगी। या कभी दिया रहेगा, फिगर दिया रहेगा, मान लीजिए असेंबल फिगर दिया रहेगा, उसका front view, top view, side बनाना रहेगा तो वो आसान रहेगा। क्यों? क्योंकि आपने फर्स्ट engineering drawing first में आपने जो है आइसोमेट्रिक से ऑर्थोग्राफिक कन्वर्ट किया है, तो वहां पे कन्वर्जन अगर अच्छे से पता होगा तो यहाँ पे वो दिक्कत नहीं आने पाएगी।
उसके बाद अगर हम लोग बात करें क्रॉस्ड वुडन ज्वाइंट, उसके बाद कॉक्ड ज्वाइंट, उसके बाद dovetail joint, through mortise and tenon joint, furniture drawing, free hand with the help of drawing instruments, मतलब आपको फ्री हैंड बनाना with the help of drawing instruments की सहायता से। तो देखिए अभी बहुत सारे बच्चों को आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन फर्स्ट ईयर में बना तो लिए होंगे, फ-, मतलब फर्स्ट सेमेस्टर में आप आइसोमेट्रिक तो ऑर्थोग्राफी में कन्वर्ट कर लिए होंगे, लेकिन बहुत सारे बच्चों को बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा। बहुत सारे बच्चों को, क्योंकि असेंबली करना रहेगा हमको आइसोमेट्रिक और ऑर्थोग्राफिक के बारे में, अ, जो उसका फंडामेंटल वो हमको जानना जरूरी है। तो हम बेसिक पढ़ा करके ही सिलेबस पे आएंगे। पहले हम बेसिक पढ़ा देंगे, एक से दो लेक्चर लगेगा, जिससे आगे की चीज पढ़ने में आपको बिल्कुल भी कठिनाई महसूस न होने पाए। दूसरा आपका है स्क्रू थ्रेड। स्क्रू थ्रेड में हम लोग पढ़ेंगे थ्रेड टर्म्स एंड नॉमेनक्लेचर, मतलब थियरी भी आ जाता है एग्जाम में, एग्जाम में इसे थियरी भी आता है, मतलब थ्रेड में कौन कौन से टर्मिनोलॉजी यूज होती है, कौन कौन से टर्म यूज होते हैं उसके बारे में पढ़ना है, और नॉमेनक्लेचर और उनका जैसे आपका हो गया पिच क्या होता है, आपका नॉमिनल डाया क्या होता है, मेजर डाया क्या होता है, माइनर डाया क्या होता है, एक्सटर्नल थ्रेड का सिंबल क्या होता है, इंटरनल थ्रेड का सिंबल क्या होता है, ये सारी बेसिक चीजें हमको जाननी जरूरी है। उसके बाद आपका टाइप्स ऑफ थ्रेड आ गया, एक्सटर्नल एंड इंटरनल थ्रेड। और एक चीज बता दूं, ये जो थ्रेड वगैरह चैप्टर है या जो मशीन ड्राइंग सेकंड है, इसका मैक्सिमम पार्ट जो बच्चे पॉलिटेक्निक के बाद बीटेक एंट्रेंस की तैयारी करते हैं उसमें एक सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है इंजीनियरिंग ग्राफिक्स। तो इंजीनियरिंग ग्राफिक्स में वहाँ पे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे आप कुछ सीखे रहेंगे ना तो जब आप बीटेक की तैयारी करेंगे तो वहाँ पे आप बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिलेगा। तो बीटेक वाले बच्चे जो तैयारी करते हैं वो हमसे पढ़ते हैं, फाइनल ईयर वाले बच्चे। तो यहाँ पे लेकिन हम लोग पढ़ेंगे, यहाँ पे हम लोग जो है एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पे हम लोग जो है बनाने के पॉइंट ऑफ व्यू से बनेंगे, पढ़ेंगे। लेकिन बनाने में कुछ डाटा वगैरह होते हैं, अगर याद रखेंगे तो आगे चल करके काम आएगा, या जब आप थर्ड ईयर में जाएंगे और, अ, बीटेक एंट्रेंस की तैयारी के लिए आप, उम, क्लास वगैरह करेंगे या आप सेल्फ से बुक पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें और अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। और अगर यार यहाँ पे बात करूँ right and left hand threads, जिसमें एक्चुअल एंड कन्वेंशनल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है आपका, single and multi start thread क्या होता है, सिंगल स्टार्ट थ्रेड क्या होता है, मल्टी स्टार्ट थ्रेड क्या होता है, अभी आप लोग इसके बारे में जानते नहीं होंगे, जब पढ़ाया जाएगा तो इसके बारे में बताया जाएगा, और क्या एडवांटेज होते हैं, क्या डिसएडवांटेज होते हैं सिंगल स्टार्ट या मल्टी स्टार्ट के, इसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। अगला टॉपिक है different form of screw thread, मतलब जो विभिन्न फॉर्म होते हैं स्क्रू थ्रेड की या टाइप्स कह सकते हैं। इसमें आपका हो गया B S W thread, British standard Whitworth बोलते हैं इसको। उसके बाद बी ए थ्रेड हो गया, American national and metric thread हो गया, स्क्वायर थ्रेड हो गया जिसमें स्क्वायर, एकने, buttress and knuckle thread हो गया। तो इन सब के बारे में पढ़ेंगे और कहाँ पे किसका यूज होता है इसके बारे में भी चर्चा करेंगे कि आगे आप अगर कहीं पे भी आगे हायर एजुकेशन में जाएं तो आपको बेसिक फंडामेंटल स्क्रू के बारे में पता रहे। मतलब जो भी क्लासेज होंगी वो आपके फ्यूचर को ध्यान में रखते हुए होंगी, ये नहीं कि केवल आपको सेमेस्टर पास कराना है। सेमेस्टर पास कराना तो जिम्मेदारी है ही, और आगे अगर ड्राइंग का कहीं पे भी यूज होता है और पहली चीज आप कोई किसी भी सब्जेक्ट में, जैसे वर्कशॉप में ड्राइंग बनाते हैं, किसी सब्जेक्ट में ड्राइंग बनाते हैं, तो फिगर बनाने आ जाए, मतलब इस प्रकार से बनाएंगे फिगर बनाना भी आप धीरे धीरे सीख जाएंगे कि आइसोमेट्रिक में हम लोग फिगर किस प्रकार से बनाएं कि हमारा जो है अच्छा फिगर बने, साफ सुथरा बने, कि हम अच्छा नंबर गेन कर पाएं। आगे बात करें, अगला आपका है nut and bolt. Nut and bolt में इसमें different views of hexagonal and square nut, मतलब हेक्सागोनल एंड स्क्वायर नट के डिफरेंट व्यूज हम लोग देखेंगे, मतलब उसका front view, top view, side view इसमें भी बनाने के लिए आ सकता है। और square and hexagonal headed bolt के बारे में पढ़ेंगे, मतलब स्क्वायर नट एंड बोल्ट के बारे में पढ़ेंगे और हेक्सागोनल नट एंड बोल्ट के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद assembly of hexagonal headed bolt and hexagonal nut, मतलब असेंबली मतलब हेक्सागोनल नट और बोल्ट की जो है असेंबली के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और विथ वाशर, वाशर के साथ, मतलब हम लोग देखते हैं ना जब ज्वाइंट बनाते हैं तो हम लोग एक वाशर का यूज करते हैं। जो भी बच्चे ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते होंगे तो वहां पे देखे होंगे दो पार्ट को जोड़ने के लिए जब हम लोग जोड़ते हैं तो बीच में एक वाशर का प्रयोग करते हैं। वाशर का प्रयोग करने से बियरिंग एरिया बढ़ जाता है, बियरिंग एरिया हमारा क्या होता है, बढ़ जाता है। अगला है assembly of square headed bolt, मतलब स्क्वायर हेडेड बोल्ट की assembly with hexagonal nut and with washer. मतलब कहने का मतलब पहले हम लोग हेक्सागोनल नट के बारे में पढ़ लेंगे, हेक्सागोनल हेक्सागोनल बोल्ट के बारे में पढ़ लेंगे, स्क्वायर नट के बारे में पढ़ लेंगे, स्क्वायर बोल्ट के बारे में पढ़ लेंगे। उसके बाद हम लोग स्क्वायर नट एंड बोल्ट की असेंबली पढ़ेंगे और हम लोग जो है हेक्सागोनल नट एंड बोल्ट की क्या करेंगे, असेंबली पढ़ेंगे। असेंबली पढ़ने के दौरान कोई स्टैंडर्ड साइज होते हैं, स्टैंडर्ड मानक होते हैं, वो आपको पता रहेगा, तभी आप एग्जाम में जो है ड्राइंग जो है सही स्टैंडर्ड में बना पाएंगे और अच्छा नंबर गेन कर पाएंगे। आगे बात करूं, अगला आपका चैप्टर है लॉकिंग डिवाइसेज। लॉकिंग डिवाइसेज में हम लोग पढ़ेंगे different types of locking devices, जैसे आपका लॉक नट क्या होता है, कैस्टल नट क्या होता है, स्प्लिट पिन नट क्या होता है, लॉकिंग प्लेट क्या होता है, स्लॉटेड नट क्या होता है एंड स्प्रिंग वाशर क्या होता है। इन सब के बारे में भी हम लोग फ्री हैंड जो है बनाना सीखेंगे किस प्रकार से। मेन चीज होता है ना कि लॉक नट दिखता कैसा है, जब आप बनाए रहेंगे, प्रैक्टिस की रहेंगे, तभी आपको, या मैं अगर लॉक नट का फिगर बनाइए पांच नंबर मान लीजिए आ गया, अब आपने आपके आप इमेजिन ही नहीं कर पा रहे हैं कैसा फिगर होता है तो कैसे बना पाएंगे, तो वो चीज कैसे आएगा, वो चीज प्रैक्टिस करने से आएगा। जब बार बार प्रैक्टिस करेंगे बना बना करके तब आसानी से आप जो है एग्जाम में बना पाएंगे।
फिर अगला आपका फंडामेंटल बोल्ट, जैसे आपका हो गया foundation bolt, sorry foundation bolt, जैसे हो गया रैक बोल्ट आपका हो गया, लेविस बोल्ट हो गया, कर्व्ड बोल्ट हो गया और आई बोल्ट। इन चारों बोल्टों में से कोई एक न एक बोल्ट हर साल बनाने के लिए आता है, कोई एक न एक बोल्ट हर साल बनाने के लिए आता है। फाउंड, फाउंडेशन बोल्ट की अगर मैं बात करूँ तो जैसे आपका आई बोल्ट की बात करूँ, जैसे आपका फैन लगाते हैं ना, फैन छत में लगाते हैं तो छत में जो फैन लगाते हैं, जो कुंडी लगती है ना, जिसमें लोग पंखा टांगते हैं, वो कौन सा बोल्ट होता है, वो आपका आई बोल्ट, वो आपका क्या होता है, आई बोल्ट होता है। या आई बोल्ट हम लोग नीचे भी लगाते हैं किसी चीज में कि उसको उठाने के लिए भी लगाते हैं। अगला आपका drawing of various types of stud, drawing of various type of stud, stud के विभिन्न प्रकार के बारे में, यानी कि स्टड कितने प्रकार के होते हैं। स्टड वह होता है, मतलब ये भी बोल्ट की तरह ही होता है। जैसे बोल्ट में क्या होता है, एक तरफ आपका नट की तरह फिक्स रहता है और दूसरे तरफ हम नट लगाते हैं, एक तरफ फिक्स रहता है। इसमें स्टड में क्या होता है, दोनों तरफ हमारे नट लगते हैं। स्टड में क्या होता है, दोनों तरफ नट लगते हैं, एक तरफ नट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कसता है और एक नट जो हमारा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होता है, टाइट होता है। आगे बात करें कीज एंड क्वार्टर के बारे में पढ़ेंगे। की के बारे में क्या पढ़ेंगे, की क्या होता है हमारा, कुंजी क्या होता है और क्वार्टर क्या होता है। तो various type of keys and cotter, their practical application, उनका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन की उनका यूज कहाँ पे होता है, उनका यूज कहाँ पे होता है। ड्राइंग ऑफ वेरियस कीज, मतलब विभिन्न प्रकार के की की ड्राइंग बनाएंगे, and cotter showing keys and cotters in positions, मतलब और क्वार्टर वगैरह को भी हम लोग क्या करेंगे, बनाएंगे। अगला है वेरियस टाइप्स ऑफ ज्वाइंट, जिसमें स्पीगाट एंड सॉकेट ज्वाइंट बनाएंगे, जिब एंड काटर ज्वाइंट बनाएंगे और क्या बनाएंगे, नकल ज्वाइंट बनाएंगे, और क्या बनाएंगे, नकल ज्वाइंट बनाएंगे। इनको भी हम लोग क्या करेंगे, बनाएंगे। अगला है rivet and riveted joint. Rivets, rivet विभिन्न प्रकार के रिवेट्स कौन कौन से होते हैं, types of general purpose rivets head, मतलब रिवेट्स जो, जो जनरली जो रिवेट का क्लासिफिकेशन होता है ना, उसके हेड के शेप के आधार पर क्लासीफाई किया जाता है कि आपका पैन हेड रिवेट है कि काउंटर संक हेड रिवेट है कि आपका स्नैप हेड रिवेट है, तो उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद caulking and fullering of riveting joint. Caulking और फुलरिंग क्या होता है रिवेटेड जॉइंट में, जैसे हम लोग करते क्या है, जैसे बॉयलर वगैरह अगर हम लोग रिवेट जॉइंट के द्वारा बनाते हैं या कोई ऐसा वेसल बनाते हैं जो इसमें प्रेशर, अंडर प्रेशर कोई चीज हम लोग रखते हैं, तो उसके लिए हम लोग काकिंग और फुलरिंग ऑपरेशन करते हैं। काकिंग और फुलरिंग ऑपरेशन करने से फायदा क्या होता है कि हमारा जो है लीक प्रूफ ज्वाइंट बन पाता है। क्या बन पाता है, लीक प्रूफ ज्वाइंट। जैसे हम लोग इससे बनाते हैं क्या रिवेट से, जैसे बक्सा आप बनाते हुए देखे होंगे, बक्से में दो प्लेट की, दो प्लेटों को आपस में जोड़ने के लिए रिवेट का यूज करते हैं, लेकिन बक्से में पानी अगर डाल देते हो सकता है उससे रिसे, उससे रिसे या कोई गैस डालेंगे तो उससे लीकेज होगा। तो उसी लीकेज को हटाने के लिए, जो हमारा लीकेज है उसको हटाने के लिए हम लोग ऑपरेशन करते हैं, उस ऑपरेशन का नाम होता है हमारा काकिंग और फुलरिंग। क्या होता है, काकिंग और फुलरिंग। तो काकिंग और फुलरिंग का उपयोग हम लोग किस लिए करते हैं, लीक प्रूफ ज्वाइंट बनाने के लिए हम लोग करते हैं रिवेटिंग के अंतर्गत। उसके बाद टाइप्स ऑफ रिवेटेड ज्वाइंट्स, ये काफी इजी होगा, आप एक बार बनाएंगे तो बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा। जिसमें हम लोग लैप ज्वाइंट पढ़ेंगे, लैप में सिंगल रिवेटेड और डबल रिवेटेड, चेन और जिग जैक टाइप दोनों टाइप का पढ़ेंगे। उसके बाद सिंगल रिवेटेड की बात करूं Single cover plate butt joint पढ़ेंगे, फिर बट ज्वाइंट पढ़ेंगे सिंगल कवर प्लेट, और बट ज्वाइंट जो होता है डबल कवर प्लेट में भी होता है, तो हम लोग single riveted double cover plate butt joint भी पढ़ेंगे। उसके बाद पढ़ेंगे double riveted double cover plate butt joint, chain and zigzag type, दोनों टाइप का हम लोग पढ़ेंगे। तो जो भी हमारा सिलेबस दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, इसका रिवेट ज्वाइंट की हम लोग ड्राइंग बनाएंगे, फ्रंट व्यू और टॉप व्यू आपको बनाना रहता है इसके अंतर्गत। अगला आपका चैप्टर है कपलिंग। अगला चैप्टर क्या है, कपलिंग। कपलिंग हम लोग बनाएंगे इंट्रोडक्शन टू कपलिंग। पहले कपलिंग हमारा होता क्या है, कपलिंग हमारा क्या होता है, कपलिंग द्वारा क्या करते हैं, दो, अ, शाफ्ट को जोड़ते हैं। कपलिंग द्वारा हम लोग क्या करते हैं, दो शाफ्ट को जोड़ते हैं। जैसे एक शाफ्ट, अगर शाफ्ट की लंबाई कम है, अगर शाफ्ट की लंबाई को बढ़ाना तो उसके लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, कपलिंग का यूज करते हैं। कपलिंग द्वारा हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। तो कपलिंग एक बार जुड़ गया तो हमेशा चलती दशा में हम उसको कनेक्शन डिस्कनेक्शन नहीं कर पाएंगे, एक बार जोड़ दिए तो जोड़ दिए। क्लच क्या होता है, क्लच चलती दशा में ड्राइवर शाफ्ट को ड्रिवन शाफ्ट से जोड़ भी सकता है और उसको क्या कर सकता है, उसको मतलब छोड़ भी सकता है एक तरीके से। जैसे आप लोग बाइक वगैरह में यूज करते हैं, क्लच लेके क्या करते हैं, गियर लगाते हैं, गियर लगाते कनेक्शन हो जाता है, मतलब गियर मान लीजिए लगा हो तो कनेक्शन है ड्राइवर का ड्रिवन से, और क्लच जब हम लोग लेते हैं, क्लच लेने पे क्या होता है, ड्राइवर का ड्रिवन से कनेक्शन छूट जाता है, उसी दौरान हम लोग क्या करते हैं, गियर चेंज करते हैं। अगला आपका introduction to coupling, their use and types, उनके उपयोग क्या है और उनके प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। फ्लैंज कपलिंग हमारा क्या होता है, फ्लैंज कपलिंग में दो टाइप के होते हैं, एक प्रोटेक्टेड टाइप फ्लैंज कपलिंग होता है और एक अनप्रोटेक्टेड टाइप फ्लैंज कपलिंग होता है। इसमें आपके सिलेबस में केवल एक ही है, क्या, प्रोटेक्टेड टाइप फ्लैंज कपलिंग है। और अगला हमारा फ्लेक्सिबल कपलिंग, इसके बारे में पढ़ेंगे। देखिए कपलिंग के बारे में दिया हुआ तो कपलिंग कोई ना कोई एग्जाम में आपका एक बनाने के लिए आता है। बा-, बाकी जब हम लोग पी वाई क्यू कर लेंगे, पूरा सिलेबस पढ़ लेंगे, पी वाई क्यू कर लेंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा, मतलब तो मतलब कोई भी क्वेश्चन आएगा हम इजीली कर पाएंगे। इसमें ऑप्शंस भी होते हैं, तो आप मान लीजिए कोई एक नहीं आ रहा तो दूसरे को क्या कर सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। और पूरा पढ़ने से फायदा ये होता है कि मान लीजिए कभी-कभी होता है ना कि कोई बड़ी-बड़ी ड्राइंग आ गई, तो बड़ा ड्राइंग बनाएंगे समय ज़्यादा लगेगा, तो टाइम एक लिमिट होता है, एक लि-, एक निश्चित समय के अंतर्गत आपको क्या करना रहेगा, पेपर को समाप्त करना रहेगा। तो कुछ प्रश्न ऐसे छोटे होंगे कि जो कम समय में बन जाएंगे लेकिन सेम मार्क के होंगे, इस नाते पूरा का पूरा सिलेबस अच्छे तरीके से कवर करना जरूरी है। ये ऑटो कैड वाला है, ये आपका एग्जाम में नहीं आता, ये आपका है कि प्रैक्टिस के लिए है, कॉलेज वगैरह में आपको ऑटो कैड के बारे में बताया, लेकिन मुझे नहीं लगता किसी कॉलेज में ऑटो कैड के बारे में आप लोगों को पढ़ाया जाता होगा। अगर पढ़ाया जाता होगा तो काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि अब जो, अ, ड्राइंग आप इंजीनियरिंग वर्क करेंगे, आगे diploma पास आउट होकर के निकलेंगे, कहीं देखते होंगे कहीं घर का नक्शा बनवाए किस पे बनता है, ऑटो कैड पे बनता है। किसी मशीन का नक्शा बनाते हैं तो किस पे बनता है, ऑटो कैड पे बनता है। तो आ-, आजकल सारी चीज़ें जो है ऑटो कैड पे ड्राइंग बन रही है। किस पे बन रही है, ऑटो कैड पे ड्राइंग बन रही है। ऑटो कैड पे ड्राइंग एक्यूरेट बनता है और कम टाइम लगता है बनाने के लिए, और उसमें त्रुटि मतलब त्रुटि वगैरह अगर आपको ऑटो कैड अच्छे, अच्छे से आता है तो इसमें गलती होने की संभावना जो है बहुत कम होती है।
अब बात करें, ये आपका सिलेबस एग्जाम में नहीं आएगा, यूज ऑफ ऑटोकैड सॉफ्टवेयर, जिसमें हम draw any two joint coupling, coupling using two joints oblique coupling using CAD software from the following, जैसे स्लीव एंड काटर ज्वाइंट हो गया, नकल ज्वाइंट हो गया, स्पिगाट एंड सॉकेट ज्वाइंट हो गया, जेब एंड काटर ज्वाइंट हो गया, फ्लैंज कपलिंग हो गया, मफ कपलिंग हो गया। इसके बारे में हमको जो है ऑटोकैड पे बनाने के लिए हमारे सिलेबस में है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि AutoCAD drawing will be evaluated internally by sessional marks, मतलब सेशनल मार्क में क्या होगा, ये इवेल्युएट होगा, मतलब इसके मार्क जुड़ेंगे, and not by final theory paper, मतलब थियरी पेपर में ऑटोकैड वाला टर्म नहीं आ पाएगा। तो यानी कि जो आपका थियरी पेपर है, जो आपका थियरी पेपर है वो सात चैप्टर है। कितने हैं? जो टोटल चैप्टर है वो सात हैं। तो सात चैप्टर ही हमको थियरी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। अब मैं अगर इसके क्लासेस की अगर बात करूं, इसका क्लास जो होगा, इसका क्लास जो होगा रिकॉर्डेड फॉर्म में आएगा। किस फॉर्म में आएगा? रिकॉर्डेड फॉर्म में आएगा। रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिलेगा। मैकेनिक्स की क्लास, अप्लाइड मैकेनिक्स की क्लास आपको लाइव मिलेगी। अप्लाइड मैकेनिक्स की क्लास लाइव मिलेगी, जल्दी स्टार्ट होने वाला है एक दो दिन में। आपका इवनिंग टाइम में टाइम भी आपको शेड्यूल कर दिया जाएगा। तो जो बच्चे अभी तक Polytechnic Pathshala टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं वो टेलीग्राम पे सर्च करेंगे Polytechnic Pathshala. क्या सर्च करेंगे? Polytechnic Pathshala. तो आपको एक, तो आपको जो है एक, एक चैनल मिलेगा Polytechnic Pathshala नाम की, उसको ज्वाइन कर लीजिए। कोई भी, भी इंफॉर्मेशन होगा वहाँ प्रोवाइड किया जाता है। और mechanical वालों का स्पेशल एक टेलीग्राम पे ग्रुप है, उसका नाम है पीपीएमई, शॉर्ट में लिखा गया है पीपीएमई, पूरा मतलब होता है Polytechnic Pathshala mechanical engineering. तो पीपीएमई सर्च करेंगे तो आपको ये टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, इसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप में आप हमसे मेरे साथ डिस्कशन कर सकते हैं, इसमें आप चैट कर सकते हैं। Polytechnic Pathshala नाम से जो चैनल मिलेगा उसमें आप चैट नहीं कर पाएंगे, उसमें केवल हम ही मैसेज कर पाते हैं। तो जो भी आपके दोस्त वगैरह उनको शेयर कर दीजिए। आपका वीकली आपका दो क्लास आपका आएगा, किसका? Engineering drawing second का। और मुश्किल से आपका जो है सात चैप्टर है, एक चैप्टर मान के चलिए आपका पच्चीस लेक्चर में आपका खत्म हो जाएगा, पच्चीस लेक्चर में आपका खत्म हो जाएगा। तो धीरे धीरे, क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग आप संडे को सपोज कीजिए पढ़ रहे हैं या सैटरडे को पढ़ रहे हैं, तो आपको वीकली आप बनाते रहेंगे तो आपका काम चल जाएगा। बाकी और, और चीजें आप जो है रेगुलर वे में क्या करते रहिए, पढ़ते रहिए। बाकी संडे के दिन आप एक दिन दे दीजिए कि संडे के दिन हमको क्या पढ़ना है, ड्राइंग ही केवल पढ़ना है। बाकी कोई अगर दिक्कत आती है, कोई, कोई जानकारी चाहिए या कोई इंक्वायरी चाहिए तो ये व्हाट्सअप नंबर है, ये व्हाट्सअप नंबर है nine seven two one five eight three five double seven, इस पे जो है आप मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे क्या कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। कोई बहुत इमरजेंसी हो तो कॉल भी कर सकते हैं, लेकिन कॉल करने से पहले आप लोग अवॉइड करिएगा। मैसेज करेंगे तो हमारे लिए क्या होगा, ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा वो, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।